हेलो दोस्तों मैं संदीप मिस्रा आप सभी का स्वागत करता हूं आपके यूट्यूब चैनल SM Classes में दोस्तों आज किस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे हैबिटेट ओफ एल्गी एंड डिस्टिबिशन ओफ एल्गी तो इनके हेबिटेट से रिलेटेड हम कुछ ऐसे ट SG को देखेंगे जो आपके एक्जाम के पॉईंट ऑफ यू से शॉत नोट में आते हैं और मैंने इसमें अल्गी से रिलेटेड कुछ ऐसे हेबिटेट को लिया है जो की बहुत कम आपको किसी भी नोट्स में दिखाए देंगे तो इस लेक्चर में मैंने एक्वर्टिक हैविटेट ट्रेस्टियल हैविटेड और अन्यूजुवल हैविटेट को डीपली डिसकस किया है और यह जो वीडियो है आपके यूजी हो चाइपीजी दोनों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है तो आई ले सेकेंड है टेस्टियल एल्गी और थर्ड है एल्गी ऑफ अन्यूजुवल हैविटेट फर्स्ट वी डिसकस एबाउट अकवर्टिक एल्गी अपरी डॉमिनेंटली एक्वटिक एक्वर्टिक हैविटेट तो यदि हम बात करें एल्गे की तो एल्गी का जो जनरली marine algae वहीं बात करें यदि हम fresh water algae की तो जनरली pond, lag, river इन सभी प्लेस पर पाए जाते हैं वहीं बात करें यदि हम marine algae की तो जनरली आपके sea water में पाए जाते हैं तो अगर हम discuss करें aquatic algae के types की तो यह following type के होते हैं तो आगे जो हम जितनी भी केटेग्री पढ़ेंगे उसमें आपके एकोटिक एल्गी में मतलब कहने के मतलब वो फ्रेस वाटर और मारीन वाटर दोनों से रिलेटेड रहेंगे। तो सब्से पहले हैं मेकरेटिक हैं लगे ही तो райट सेवर्ल फ्रेस वार्टर के रगियर 10 ओर पाइस्ट की ओर सोल ना ही बात करें हम फ्रेस वार्टर बेंठोफाइड खोडने या फिर उसमें आते हैं नेटेला ब्रावन सब्सक्राइब से छुड़े होते हैं से चुड़े होते हैं आज निक्स हम डिस्कस करेंगे एक्विटिक एल्गी के अगले टाइप की जो की है इपक्टिफाइट सच एल्गी ग्रो एलोंग दा सोर आफ लैक्स एंड पॉर्ड दा मोस्ट इंपॉर्टेंट फ्रेस वाटर फॉर्म आर उडोगोनियम चीटो फोरा स इस प्रकार के जो एल्गी होते हैं आपके जहर्नों या फिर पुक्रों के किनारे पाए जाते हैं और उसमें अगर हम देखे अगर फ्रेस वाटर में एल्गी की इप्रेक्टिफाइट जो कि हैं उडोगोनियम चीटोफोरा इस पाइरोगाईरा डाइटम साइटोनिमा नहर या फिर आपके कह सकते हैं तलाप इत्यादी के किनारे पाय जाते हैं अब इनकी दो केटेग्री हैं फर्स्ट है यू प्लैंक्टोफाइट और सेकंड है ताइको प्लैंक्टो फाइट्स तो इस तरह के जो आपके एल्गी होते हैं यह कभी भी आपके किसी भी सबस्टेटम से चिपके नहीं होते हैं यह सुरू से ही फ्री फ्लोटिंग होते हैं मतला हमें साथ तहते रहते हैं अगर एक्जांपल की बात करें हैं टाइको प्लैंक्टो फाइट्स इन दा बिगनिंग सच एल्गी आर अटेज बट लेटर आन दे बिकम डिटेज एंड फ्री फ्लोटिंग तो टाइको प्लैंक्टो फाइट्स जो एल्गी होते हैं वह सुरू स्टेटम से डिटाइज हो जाते हैं अलग हो जाते हैं और अपना जो लाइफ है वो फ्री फ्लोटिंग फॉर्म में इस्पेंट करते हैं भी बात करें अगर हम एक्जाम्पल की तो इसमें आते हैं इस पायरोगाईरा जिंगनिमा क्लेड़ोफोरा ओडोगोनियम टेट्राइस में इस तरिट्राइब और इन इसफेस ऑफ और देब टूर्जियर तो इनकी दो केटेगरी हैं पहली है सेफ्वाइट और दूसरा है क्रिप्टो तो सबसे पहले हम बात करेंगे साफ़ोगनियम जयर गज़ने अर्थ सर्पेस पर पाया जाते हैं मुस्ट आप दो इस्पिस मीक्जोफाइज धून nee तो maximum जो mixophyce के member होते हैं या species होते हैं वो soil surface पर पाया जाते हैं और इन्हें हम बोलते हैं sappophytes तो यदि हम example की बात करें बाटरीडियम है फिस्चेला है वाउचेरिया है तो यह सभी जो है sappophytes है वहीं बात करें यदि हम terrestrial algae के अगले टाइप की जो की है क्रिप्टोफाइट तो इस तरह के जो एल्गी होते हैं क्रिप्टोफाइट वो जनरली स्वाइल के अंदर पाया जाते हैं अब अब नॉस्टॉक अनाबिना यूगलीना वें रिपोर्टेट फ्रां दपाया जाते हैं और नेट्रोजन का फिक्सेशन करते हैं और जो मैदान या खेत है उसकी फर्टीलिटी अथात उत्पादक चमता को बढ़ाते हैं अब अभी तक रहे हमले ने या अबझेरे की है टो केटेग्री की बात थे अंदरे थी कि भाट काई जो के है अन्यूस्बोल है यूजिवल है यदि एल्गी की तो यह स्पेसिफिक प्लेस पर पाहे जाते हैं और उस specific place पर पाया जाने के कारण उनके specific habitat के name होते हैं तो जैसे अगर हम बात करें सबसे पहला unusual habitat है वो है लीथोफाइट्स Most important है many algae grow on the rocks and walls The species of cytonema grow on the walls in rainy season and the whole wall become black spotted तो यदि हम बात करें लीथोफाइट्स की जब algae आपके चटानों यह पर दिवालों पर पाया जाता है तो सब भी आपके जो वेट रॉक है उन पर पाया जाती है तो जैसा कि आप image में देख सकते हैं ये सभी जो हैं ये लिथोफाइट्स हैं और जैसा कि मैंने बता है जितने भी लिथोफाइट्स होते हैं वो आपके चट्टानों पर या फिर दिवालों पर पाये जाते हैं बात करते हैं second category की जो कि है है येलोफाइट्स तो ऐसे एलगी जो कि ऐसे प्लेस पर पाये जाते हैं जहांपर सॉल्ट केल्सियम मेगनीशियम या सोडियम की मात्रा अधिक होती है ऐसे एलगी को हम बोलते हैं है अगर एक्जामपल की बात करें एप एनोथिका और या ये सबी जो है एलगी हैलोफाइट्स है बढ़ते हैं अगले अनुजूवल हैबिटेट की ओर जो कि है एपिफाइट्स और मोस्ट इंपोर्टेंट है तो एपिफाइट्स एलगी क्या होते हैं मेनी एलगी आर पाउंड अपान अधर लिविंग प्लांट्स और बीगर इस्पिसीज एलगी क्या है कि जो एपिफाइट्स एलगी होते हैं वह जनरली दूसरे बड़े प्लांट होते है या फिस जो बड़े फिप्लांट होते हैं उनके उपर आएजगा है एक चीजा हाख अमेसा याद्रह06 साइब और उन्न ये यॉतरिचन और याज कि कि इपिफाइट्स में जो भी प्लांट होते हैं वो जिस प्लांट पे रहते हैं उससे कोई नुट्रिशन नहीं लेते हैं एफैनोचीट, बल्बोचीट, उडोगोनियम और माइक्रोइस्पोरा और फाउंड एपिफाइट्स on large species of उडोगोनियम, क्लेडोफोरा, वाउचेरिया और हाईडोडिक्टियोन तो यदि हम बात करें एफैनोचीट, बल्बोचीट, उडोगोनियम और कुछ माइक्रो इस्पोरा की जातियां होती है वो आपके उडोगोनियम, क्लैडोफोरा, हाइडोडिक्टियान, वाइचिरिया इन सब उपर इफिफाइट्स के फॉर्म में पाए जाती है बढ़ते हैं अन्यूजवल हैबिट के फॉर्थ फॉर्म की और जो की है एरोफाइट्स हो जाते हैं जो ज्ञनररली एरीयल हैविटेट में रहते है जेर लिए पॉड़ो के जो टंक होते हैं असात थात उनके जो बड़ी बड़े तो जो EP philophyte होते हैं, तो philogy हमेशा याद रेखे ही, field科ा मत्त होता है पत्ती, तो इस तरह के जो हेलगी होते हैं, जनरली पेडों की पतियों पर पाय जाते हैं अगर example की बात करें Trentopholia जो की आपके जो पौधे हैं पौधे के छालों पर या फिर जनरली पौधे की जो पतियां उन पर पाय जाते हैं तो इन्हें हम बोलते हैं Epiphilophytes जैसा की image में आप देख सकते हैं जितने भी आपके Epiphilophytes हैं वो जनरली पतियों पर पाय जाते हैं बढ़ते हैं दूसरी केटेग्री की हो जो की है Epiphilophytes इस algae grow on the bark of tree mix with many mosses and liverworth तो इस तरह के जो algae होते हैं जनरली जो पौधों के छाल होते हैं उन पर पाय जाते हैं और जनरली ये moss या फिर लिवर्वर्थ से जुड़े होते हैं वहीं बात करें अगर एक्जामपल की तो 4 medium haplosiphone grow on the bark of tree mix with liverworth तो जो 4 medium haplosiphone है ये जनरली आपके पेड़ों की जो चाल होते हैं उनके पास या उनके उपर पाय जाते हैं तो ये बात होई Aerofights के different type की आए अन्यूजूवल के अगले point क्यों चलते हैं अगले heading क्यों चलते हैं जो की है EP Jew Fights तो नाम से ये आपको दिख रहा होगा EP का मतलब हमेसा होता है अबब जू से मिन है अनिमल और फाइट से मतलब है प्लांट मतलब की ऐसे इलगी जो की आपके अनिमल के उपर रहते हैं उन्हें बोलेंगे EP जू फाइट तो आए डिसकस करते हैं certain algae are found on living aquatic animal such as turtle, mollusca, cell, feces, etc तो जो कुछ इलगी होते हैं generally aquatic animal जैसे की कच्छों पर जो मुलशकन के cell होते हैं जो की calcium carbonate के होते हैं जैसे घूंगा है, सीप है इनके cell के उपर या फिर मचलियों के उपर पाय जाते हैं वही बात करें अगर हम example की species of cladophora grow upon mollusk cell तो जो cladophora होते हैं जरली जो molluscan के cell होते हैं उनके उपर पाय जाते हैं वही बात करें प्रोटो डर्मा की वह कच्छों के back पर पाय जाते हैं तो ऐसे algae जो की animal के उपर पाय जाते हैं उन्हें बोलते हैं इपी जूफाइट्स चलते हैं unusual habitat के अगले types की और जो की है cryophytes इस algae are found on eyes and snow इस तरह के जो algae होते हैं जरली आपके बर पर पाय जाते हैं इस इंपोर्टेंट है एक्जाम में पूछा जाता है cryophytes की से करते हैं तो जो आपके snow पर या बर पर पाय जाते हैं उन्हें हम बोलते है cryophytes इस algae form cause red snow, green snow, yellow snow, yellow is green snow and violet snow तो आपने जैसा सुना होगा की red snow, green snow, yellow snow तो आपने ये सब जो सिना है ये सब आपके ये अलग-अलग algae हैं जो कि आपके ice में या फिर snow में पाय जाते हैं तो आइए बात करते हैं एक्जामपल की तो जैसा कि red snow, watermelon snow, या फिर snow, yellow, pink snow, blood snow ये सबी जो अपने लोगे ने नाम सुना है ये claymido munaist niveles के वज़़े से बने हुए हैं तो क्लेम आइडो वनास निवेलिस जो है यह एक तरह से क्रायो फाइट से जो कि आपके आइस याइस नो में पाया जाते हैं बढ़ते हैं अनुजवल हैबिटेट के अगले टाइप के और जो कि हैं सिंब्योंस और और इंडो फाइट्स तो बहुत से जो यह होते हैं वह से जीवी के रूप में किसी दूसरे प्लांट के साथ पाय जाते हैं अगर आप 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 लिकेंग जिसमें की वह फंजाई के साथ जुड़ा होता है वारियस मिह चोठाइब कॉर नाइस डूर्ट मिक्रोसिस्टेत साइटो निमा रावल्य सपरेट फ्रॉप यह सिंपराइट फ्रॉं's ऑन्र बॉट्भी Welडन यह सभी जीए इस चने और प्लिट कार्ण कोशपार आप के श्यूमिट क twitch वाह है ठीघ्र ग्रीन एल्गी है वही बात करें अगर हम इंडोफाइट्स एल्गी की सेवरल एल्गी आर इंडोफाइट्स इन देटीशु आफ अधर प्लांट्स तो कुछ जो एल्गी होते हैं किसी दूसरे प्लांट के टीशु के अंदर पाया जाते हैं जैसे एक्जामपल के रूप में अगर हम इंडोफाइट्स एल्गी के एक्जामपल के रूप में लें तो एनडोफाइट्स एल्गी है और यह एजोला जो की एक टेरडोफाइट्स प्लांट है उसके पतियों में इंडोफाइट्स के रूप में पाया जाता है जैसा कि इमेज में आप लेफ्ट साइट पर तो वहीं बात करें हम एक एकली ऑर लेन बी ना सेकेटी की जो कि people रूट में रूट में फैंद जाता है तो हम सभी साइकर से कफे परिमें तो नॉट टाइलबAR वह जनरली आपके आउयली आपके लोटो थाइलस के टीसू में पाया जाता है यह भी एक ग्जम्पल है मैं अगले एक्जम्पल की बात करें नॉस्टॉक इस फाउंड इन दे लीफ आफ इस फैगनम विचार ब्राइफाइट्स एंड सेवरल एंजियो स्पर्म तो नॉस्टॉक की कुछ जातियां जो होती है इ इंडो का मतलब होता है विदिन जू मतलब इनिमल फाइट मिंस प्लाट मतलब यह ऐसे होंगे जो कि आपके इनिमल के बाड़ी के अंदर पाया जाएंगे सर्टेन एल्गी आकर इंसाइड बाड़ी आफ एनिमल जैसे कि मैंने बताय था कि कुछ जो एल्गी होते हैं जो की रिएवाट्टेू के अंदर पाएजाती है उन्हें बोलते हैं जू जू फाइट्स वहीं बात करें एगर हम एक जांपल की तो जू खलॉरेला इस फाउंड इनसाइड़ इनसाइड था हइडरा वेरी इस तो जो जू कोलोरियला है यह एक अल्गी है जो की हाइड्रा वेरी बट कुछ ऐसे भी यह होते हैं जो कि आपके पैरा साइट होते हैं तो most important एक्जाम में इसे बहुत सारे question उचे जाते हैं तो है सबसे पहले हम बात करेंगे कि पैरसाइट इल्गी क्या होता है तो जो कुछ इल्गी होते हैं वो पैरासाइट अथत पर जी वी के रुप में पाय जाते हैं जैसे अगर एक्जामपल के रुप में लें तो मोस्ट इस्ट्रिकिंग इजामपल इस सिफेलियुरस which causes a disease of tea in Assam which disease is called red rust of tea तो Sifilurus एक algae है जो की एक disease कार्स करता है चाय की पतियों में जिसे हम बोलते है red rot of disease और जनरली ये disease Assam में चाय की पतियों पर पाय जाता है तो most important है आप इसे याद रखेगा आई ये बात करते हैं unusual habitat के अगले टाइप की जो की है fluvitile such algae are found in rapidly flowering waters तो इस तरह के जो एल्गी होते हैं वो गेते हुए जो पानी है उन पर पाय जाते हैं जैसे हम बात करें यूलो त्रिक्स ये mountain fall पर पाय जाते हैं नेक्स हम बात करते हैं unusual habitat के लाश डाइप की जो की है थर्मोफाइट्स तो नाम में यह थर्मो मिंस होता है many algae are reported from hot spring तो कुछ जो एल्गी होते हैं बहुत अधिक गर्म पानी या ऐसे चितरों पर पाय जाते हैं इस algae may be tolerant the temperature up to 70 degree centigrade or more than that तो कुछ जो एल्गी होते हैं वह 70 degree centigrade या उसे अधिक temperature पर भी टॉल्रेट करते हैं जैसे बात करें some oscillatory sea may survive up to 85 degree centigrade this support that mix of ice that is blue green algae are primitive तो यह support करता है कि जो mix of ice or blue green algae है यह सबसे primitive algae है जैसा कि हम सभी जानते हमारे जब प्रित्वी का origin हुआ तो समय अगर कोई organism आया तो वह सभी प्रोकरियाटिक थे तो हमारे अर्थ पर अगर सबसे पहले अगर कोई plant आया है तो वह mix of ice आपको कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्रिमिटिव करेक्टर को रिप्रेजेंट करता है तो आई होप दोस्तों आपको आपको कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक किजिए और अपने दोस्तों में इसे अधिक सदीक सेयर कीजिए और यदि आप हमाया चैनल पर नहीं है और अभी तक आपने माई चैनल को सब्स सब्सक्राइब कीजिए और बगल में जो बेल आइकान है उसको प्रेस कीजिए ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे तो आज के लिए बस इतना ही जाहिंद जाय भारत